जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BA Semester Wala में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, आप सभी की CLASSES ba 5th semester की सभी सब्जेक्ट की और सभी सेमेस्टर की आपकी कंटिन्यू CLASSES आ रही हैं BA Semester Wala channel पर। तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप सिक्स सेमेस्टर में भी मेरे साथ जरूर जुड़े रहें। अगर आप सिक्स सेमेस्टर की CLASSES देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी, आप चैनल पर जाइएगा, प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर आपके सारे CLASSES सिक्स सेमेस्टर के मिल जाएंगे। Sociology के, पॉलिटिकल साइंस के, हिंदी के, हिस्ट्री के, एशियंट हिस्ट्री के सभी CLASSES आपको मिलेंगे, ठीक है। तो एक बार चैनल पर विजिट जरूर करें दोस्तों, उसके बाद सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप सिक्स सेमेस्टर में भी मेरे साथ जुड़े रहें। आज के इस क्लास के माध्यम से हम लोग कवर करने वाले हैं BA third year fifth semester sociology paper two, यानी samajshastra का पेपर टू है। पेपर का नाम है research methodology in social sciences, यानी सामाजिक विज्ञान में अनुसंधान पद्धति। न्यू बैच आप लोगों का स्टार्ट हो गया एग्जाम 2024 के लिए, एग्जाम 2025 के लिए, और ये जो क्लास है 2026-2027 एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। चले आगे मैं बात करता हूँ दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का। तो इनका Sociology का जो पेपर टू का पेपर कोड है soc 302 है, ठीक है। और पहला जो Sociology का पेपर कोड है, पहले पेपर का soc 301 है, उसका भी मैंने CLASSES कराए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, जा करके आप इस क्लास को अटेंड करने के बाद बाकी सारे CLASSES भी अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। ये sociology ba 5th semester paper two का मॉडल पेपर वन है, क्लास बी वन है। जो बच्चे कंटिन्यू हमारे साथ जुड़े होंगे उनको पता होगा दोस्तों, ये टॉप सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके नोट्स मिला करके होते हैं, ठीक है। सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चंस ये होते हैं, ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं। मैं आप एग्जाम की बात करूं तो देखें नवंबर दिसंबर में आप सभी लोगों का एग्जाम शुरू होने वाला है, ठीक है। नवंबर दिसंबर में आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का। और जैसे आपका हो गया यहाँ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी है, माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी है, राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ है। यहाँ पर आपके अ, कुछ लिखित एग्जाम होने वाले हैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में, ठीक है। और राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय में, बहुत छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी में बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं साथियों जो इस बार ऑड सेमेस्टर के एग्जाम लिखित कराने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, जिनका लिखित एग्जाम है वो भी इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। और जिनका ऑब्जेक्टिव हो वो तो मोस्टली करेंगे। चलें स्टार्ट करते हैं साथियों आज की क्लास। इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा गया है, research methods in the social sciences के लेखक कौन है? तो ये एक पुस्तक है और इस पुस्तक के लेखक हैं नैकमियास और नैकमियास। सी ऑप्शन आपका राइट है।
चले इसी तरह से दोस्तों दूसरा प्रश्न आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा समाजशास्त्रीय अनुसंधान का अंतिम चरण है? बताइए इनमें से कौन सा समाजशास्त्रीय अनुसंधान का अंतिम चरण है? तो ये प्रतिवेदन लेखन जो होता है ये अनुसंधान का अंतिम चरण होता है, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है और ये आपकी जिम्मेदारी है, प्लीज़ इस मॉडल पेपर को आगे इस तरह से शेयर बटन बना होगा, इस पर क्लिक करके आगे ज़रूर व्हाट्सएप पर इस क्लास को सेंड कर देंगे, ठीक है। दोस्तों सब एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने से क्या होता है कि यूट्यूब इस क्लास को बाकी बच्चों के पास ऑटोमेटिकली रिकमेंड कर देगा, भेजेगा। अगर आप लाइक करते हैं तो, लाइक नहीं करेंगे तो ये नहीं रिकमेंड करता है, ठीक है। तो लाइक भी ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप सिक्स सेमेस्टर में भी मेरे साथ जुड़े रहें। चलिए तीसरा प्रश्न है आपका पुस्तक, ये एक पुस्तक है the language of social research, ठीक है, ये एक पुस्तक है, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह साथियों लजार्सफेल्ड और रोजेनबर्ग द्वारा लिखा गया है ये पुस्तक, ठीक है, the language of social research, A option आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर चार आपका क्या पूछा गया है, प्रतिदर्श का आकार समग्र के आकार से बड़ा होता है, छोटा होता है या, या फिर बराबर होता है, ठीक है, या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखेंगे प्रतिदर्श का जो आकार होता है समग्र के आकार से छोटा होता है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पाँच आपका पूछा गया है, फ्रांसिस बैकन ने नोवम आर्गेनम नामक पुस्तक लिखी थी, किस भाषा में लिखी थी भैया? ग्रीक भाषा में, लैटिन भाषा में, अंग्रेजी भाषा में या जर्मन भाषा में? तो याद रखेंगे फ्रांसिस बैकन ने जो किताब लिखी थी नोवम आर्गेनम, यह हमेशा सॉरी इसको लिखा गया था आपका लैटिन भाषा में, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है, ध्यान रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर छः आपका क्या पूछा गया है, कौन सा कानून सैंपल इन्वेस्टिगेशन से संबंधित है? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो लॉ ऑफ स्टैटिस्टिकल रेगुलरिटी और law of inertia of large number, ये दोनों जो, ये दोनों जो आपका लिखा गया है, ये दोनों कानून जो है ये सैंपल इन्वेस्टिगेशन से संबंधित है, ठीक है। तो उपर्युक्त दोनों, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका सात क्या पूछा गया है, वह विधि जिससे एक नमूना चुना जाता है, वह कौन सी विधि है जिससे नमूना चुना जाता है? तो डिजाइन विधि से नमूना चुना जाता है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आठ आपका पूछा गया है, किसी समस्या का तत्काल समस्या खोजने के लिए अनुसंधान किया जाता है। किसी समस्या का तत्काल समस्या खोजने के लिए जो अनुसंधान यानी रिसर्च किया जाता है, अनुसंधान को इंग्लिश में रिसर्च बोला जाता है। तो किसी समस्या का तत्काल समस्या खोजने के लिए जो रिसर्च किया जाता है, जो अनुसंधान किया जाता है, वो कार्रवाई पर शोध किया जाता है। बी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर नौ आपका क्या पूछा गया है, ध्यान से देखेंगे। प्रेरणा शोध एक प्रकार का है, प्रेरणा शोध एक प्रकार का गुणात्मक शोध होता है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर दस आपका क्या पूछा गया है, अनुसंधान के विषय का मूल्यांकन किया जाता है, यानी रिसर्च के विषय का मूल्यांकन किया जाता है व्यवहार्यता के आधार पर और उपयोगिता के आधार पर, दोनों आधार पर किया जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह आपका पूछा गया साथियों, निम्नलिखित में से किसका उल्लेख बैकन ने अभिनति के एक स्रोत के रूप में नहीं किया है? तो आइडल्स ऑफ द कम्युनिटी का, ठीक है, इसका उल्लेख बैकन ने अभिनति के स्रोत के रूप में नहीं किया है, ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बारह आपका पूछा गया है, मेथड्स इन सोशल रिसर्च नामक पुस्तक के लेखक हैं। इस पुस्तक के लेखक हैं विलियम जे गुड और पाल के हैट, ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट है। अच्छा, आपके एग्जाम में डायरेक्ट इतना बड़ा नाम नहीं लिखता है, सीधे लिखेगा गुडे एवं हार्ट, ठीक है, ध्यान रखेंगे, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तेरह आपका क्या पूछा गया है, बिस्टैंड के अनुसार एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र निर्भर है, किस पर निर्भर है? अनुभविक विधि पर और तर्कसंगत विधि पर, दोनों विधियों पर, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौदह आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित अनुसंधान यानी रिसर्च अभिकल्पों में से कौन सा अत्यंत नमनशील है? तो जो इन चारों में से, इन तीनों में से जो रिसर्च अनु, अनुसंधान है, प्रयोगात्मक अभिकल्प है, वर्णनात्मक अभिकल्प है और गवेषणात्मक अभिकल्प है, इन तीनों अनुसंधानों में से कौन सा जो अभिकल्प है वो बहुत ही नमनशील है? तो इसमें जो गवेषणात्मक अभिकल्प है यह बहुत ही नमनशील है, सी ऑप्शन आपका राइट है। देखिए थोड़ा समय लगेगा लेकिन आपको इतनी गहराई से इतने अच्छे से समझाएंगे ताकि आपका एक ही बार में सारी चीज़ें क्लियर हो जाए, दोबारा आपको देखने की ज़रूरत ना पड़े, आप एग्जाम में काफ़ी अच्छे नंबर से पास हो जाएं, ठीक है। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, तथ्य संकलन की किस प्रविधि में कानों तथा वाणी की अपेक्षा नेत्रों का प्रयोग सम्मिलित है? यानी तथ्य एक संकलन है, ठीक है, इसमें किस यानी इन चारों प्रविधि में से किस प्रविधि में कानों यानी आपके कान, आपकी वाणी यानी आप जो बोल रहे हैं उसकी, और आपके नेत्रों यानी आपके आंखों का प्रयोग सम्मिलित होता है, तो ये होता है आपका अवलोकन में, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सोलह आपका क्या है, यह किसका विश्वास है कि सभी विज्ञानों की एकता उसकी पद्धति में है, न कि उसकी विषय वस्तु में? तो यह कार्ल पियर्सन का विश्वास है, ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर सत्रह आपका पूछा गया है, क्रियात्मक अनुसंधान शिक्षा जगत में कब प्रतिष्ठित हुआ? क्रियात्मक अनुसंधान, ठीक है, यानी क्रिएटिविटी जो रिसर्च है ये शिक्षा जगत में ये कब प्रतिष्ठित हुआ? तो इस ये हुआ था नाइनटीन फिफ्टी थ्री में, उन्नीस सौ तिरपन में क्रियात्मक अनुसंधान शिक्षा जगत में प्रतिष्ठित हुआ। बी ऑप्शन आपका राइट है। अब यहाँ आप लोग ध्यान रखिएगा, क्रियात्मक अनुसंधान का इस्तेमाल शिक्षा के क्षेत्र में सबसे पहले साल उन्नीस सौ तिरपन में स्टीफन एम कोरे ने किया था। हालांकि इस शब्द का सबसे पहले जर्मन अमेरिकी सामाजिक मनोवैज्ञानिक कर्ट लेविन लेविन ने 1944 यानी 1944 में गढ़ा था। अच्छा, गढ़ा कब था और इसका उपयोग कब किया गया था, दोनों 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 आपका अलग अलग है और दोनों पूछा जाता है आपके एग्जाम में, ठीक है। पूछा जाएगा क्रियात्मक अनुसंधान जो शब्द है ये शिक्षा के क्षेत्र में कब गढ़ा गया था, 1944 में किसने गढ़ा था, कर्ट लेविन ने। पूछेगा क्रियात्मक अनुसंधान शब्द का जो इस्तेमाल है वो शिक्षा के क्षेत्र में कब किया गया था, उन्नीस सौ तिरपन में। किसने किया था, स्टीफन एम कोरे ने, ठीक है। कब किया था, उन्नीस सौ तिरपन में, ध्यान रखेंगे। अच्छा, आप लोग PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा भैया, ठीक है। PDF से क्या होगा सर जी, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और ये जो नोट्स हैं आपको ये सारे फ्री में मिलेंगे, आपको एक भी पैसा देना नहीं है, ठीक है। तो Telegram Group JOIN कर लीजिएगा, वीडियो के ठीक नीचे PDF मिलता है तो PDF डाउनलोड कर लीजिएगा, आपका रिवीजन भी होता रहेगा और आपको सारे नोट्स फ्री में मिलेंगे, ठीक है। और आपके कॉलेज से जो भी इंफॉर्मेशन रहती है वो Telegram Group में ही दिया जाता है। ऐसा क्यों सर जी? क्योंकि देखें बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है, इसीलिए Telegram Group में ही तुरंत तुरंत मैं लिख करके भेज देता हूँ, ये आपकी न्यूज़ है, यहाँ इतने तारीख को एग्जाम है, ये चीज़ होने वाला आपके कॉलेज में, ठीक है। तो Telegram Group जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलें, इसमें 18 नंबर प्रश्न है आपका, साक्षात्कार यानी इंटरव्यू की विशेषताएं हैं। साक्षात्कार को इंग्लिश में इंटरव्यू बोलते हैं, ठीक है। तो इंटर अच्छा, जब आप सिक्स सेमेस्टर में पढ़ेंगे cocurricular कोर्स में तो उसमें आपका communication skills and personality development होता है, उसको भी मैं काफ़ी अच्छे से पढ़ाता हूँ। तो चले कोई बात नहीं, वो तो अगले साल की बात है, ठीक है। चले, साक्षात्कार की विशेषताएं हैं यानी इंटरव्यू की विशेषताएं क्या होती हैं, तो दो व्यक्तियों के मध्य संबंध होता है और एक दूसरे से संपर्क स्थापित करने का साधन भी होता है। तो दोनों सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा गया, साक्षात्कार के तीन प्रमुख अवयव हैं, यानी इंटरव्यू के तीन प्रमुख अवयव कौन-कौन से हैं? तो देखें इसमें दो ही दिया है, साक्षात्कारता है और साक्षात्कार हेतु जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो होते हैं, और एक होता है जो साक्षात्कार लेता है यानी इंटरव्यू लेता है वो होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा, उपयुक्त सभी, दोनों दो ही दिया है तो दोनों आपका राइट है, ठीक है। चले, प्रश्न नंबर बीस आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राथमिक तथ्य का स्रोत नहीं है? तो देखिए इसमें जो प्राथमिक तथ्य के स्रोत कौन-कौन से हैं ये जान लीजिए। साक्षात्कार अनुसूची यानी इंटरव्यू की अनुसूची, आत्मकथा और अवलोकन, ये तीनों क्या है, प्राथमिक तथ्य के स्रोत हैं। लेकिन प्रश्नावली आपके प्राथमिक तथ्य का स्रोत नहीं है। सी ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर बीस का। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने अपने अनुसंधान में सहभागी अवलोकन का प्रयोग किया? बताइए इन चारों में से किस विद्वान ने अपने अनुसंधान यानी अपने रिसर्च में सहभागी अवलोकन का प्रयोग किया है? तो देखिए जो आपके गुडे एवं हार्ट हैं, इन्होंने अपने रिसर्च में, अपने अनुसंधान में सहभागी अवलोकन का प्रयोग किया है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बाईस आपका क्या पूछा गया है, जब किसी व्यक्ति के द्वारा किसी जनसंख्या के उपसमूह की बजाय संपूर्ण जनसंख्या का अध्ययन किया जाता है, इसे कहते हैं निदर्शन, संगणना, जनसंख्या या जनसंख्या निदर्शन, क्या कहा जाता है बताइए। अगर कोई व्यक्ति है, मान लीजिए आप ही हैं, ठीक है, अगर आप जनसंख्या के उपसमूह के बजाय पूरी जनसंख्या का अध्ययन कर रहे हैं तो उसे साथियों संगणना कहते हैं। बी ऑप्शन आपका राइट, राइट है, ठीक है। अच्छा ध्यान रखेंगे इस समय थोड़ा दिवाली का समय आ गया है, क्योंकि अब दशहरा तो ख़त्म हो गया है, तो थोड़ा सा मैनेज करेंगे आप लोग, ठीक है। चलें, क्यों मैनेज करेंगे, थोड़ा सा शोर वगैरह हो रहा है पटाखे को लेकर के, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, मैं थोड़ा तेज़ से बोलने का प्रयास करूंगा। तेईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्राविधियों में से कौन सी संभाव्यता निदर्शन प्राविधि है? तो ये आपका दैव निदर्शन है, ठीक है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौबीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रविधि सर्वेक्षण शोध में प्रयुक्त नहीं होती है? तो देखें, पहले ये जान लीजिए कि कौन सी प्राविधि सर्वेक्षण शोध में प्रयुक्त होती है। तो साथियों जो आपका साक्षात्कार अनुसूची है, इंटरव्यू जो अनुसूची होता है, और सहभागी अवलोकन होता है और प्रश्नावली होता है, ये तीनों आपके सर्वेक्षण शोध में प्रयुक्त होते हैं। लेकिन प्रक्षेपी विधि जो होती है, प्रक्षेपी प्रविधि, ये आपके प्रविधि सर्वेक्षण शोध में प्रयुक्त नहीं होती है। डी ऑप्शन आपका राइट है। अच्छा कौन-कौन होता है ये याद रखना क्यों जरूरी है सर जी, क्योंकि आपके निगेटिव क्वेश्चन जब पूछेगा तो हो सकता है इन तीनों में से किसी और के बजाय कोई और आपके ऑप्शन में दे सकता है, ठीक है। तो इसे याद रखना बहुत ज़रूरी है। चलिए प्रश्न नंबर पच्चीस आपका पूछा गया है, अनुसंधान यानी रिसर्च में उपकल्पना का उपयोग आधारित है, किस पर आधारित है? तो निगमनात्मक विधि पर और आगमनात्मक विधि पर, ये दोनों विधियों पर उप-, उपकल्पना का उपयोग आधारित होता है। तो सी ऑप्शन आपका राइट है, ए और बी दोनों।
प्रश्न नंबर 26 आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक आंकड़ों का स्रोत नहीं है? देखिए पहले ये जान लीजिए द्वितीयक आंकड़ों के स्रोत कौन-कौन से हैं। तो देखिए शोध पत्रिका, जनगणना प्रतिवेदन, ये दोनों आपके द्वितीयक आंकड़ों के स्रोत हैं, लेकिन अप्रकाशित शोध प्रबंध ये आपका द्वितीयक आंकड़ों का स्रोत नहीं है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 27 आपका पूछा गया है, शोध अभिकल्प उस योजना से संबंधित है जिसके द्वारा आवश्यक सूचनाओं का विकास किया जाता है। यह परिभाषा संबंधित है किससे? रोनाल्ड गिस्ट से संबंधित है। ये ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, चलें प्रश्न नंबर 28 है आपका, एक शोध अभिकल्प समंक संकलन के लिए एक रूपरेखा है। इसमें शोधकर्ता यह स्पष्ट करता है कि वह तथा प्राप्ति की आशा करता है और वह सूचनाओं का संकलन कैसे करेगा। यह परिभाषा संबंधित है। यह परिभाषा कैनथ आर डेविस से संबंधित है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 29 आपका पूछा गया है, शोध अभिकल्प के उद्देश्य हैं। क्या उद्देश्य होते हैं शोध अभिकल्प के? तो अवलोकन एवं विश्लेषण के लिए आवश्यक आधार प्रस्तुत करना, शोधकर्ता के प्रश्नों का स्पष्ट उत्तर देना, ये दोनों क्या हैं? शोध अभिकल्प के उद्देश्य हैं। ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 30 आपका पूछा गया है, शोध अभिकल्प के प्रकार हैं, यानी शोध अभिकल्प कितने प्रकार के होते हैं? तो अन्वेषणात्मक और वर्णनात्मक, ये दोनों शोध अभिकल्प के प्रकार हैं। तो सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका 31 क्या पूछा गया है, यह शोध अभिकल्प का वह प्रकार है जो समस्या की विशेषताओं का वर्णन करने से संबंधित होता है। शोध अभिकल्प है तो यह शोध अभिकल्प वर्णनात्मक शोध अभिकल्प है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका थर्टी टू बत्तीस नंबर प्रश्न पूछा गया, प्रश्नावली भरी जाती है। तो जो प्रश्नावली होती है यह उत्तरदाता द्वारा भरा जाता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तैंतीस है, निम्नांकित में से किसके द्वारा पुस्तक, यानी ये पुस्तक है research methods in social relations लिखी गई है। यह पुस्तक सेल्टिज जहोदा एंड अदर्स के द्वारा लिखी गई है। ए ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, यहाँ अदर्स नहीं शायद ब्रदर्स होगा। ठीक है, सर टाइपिंग में गलती हो गई है तो आप लोग थोड़ा मैनेज करेंगे, ध्यान से देख लेंगे। ठीक है, चले निम्नलिखित में से किसने अपने अनुसंधान में सहभागी अवलोकन का प्रयोग किया है? ये प्रश्न मैंने शुरू में बताया था आपको, गुड एवं हार्ट। ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर पैंतीस है आपका, अनुसंधान के किस तरीके में स्वतंत्र चर का अवलोकन करने और आश्रित चर पर इसके प्रभाव को मापने के लिए परिवर्तन किया जाता है? तो यह प्रायोगिक विधि है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स क्या है? प्रायोगिक अनुसंधान हो सकता है, प्रायोगिक अनुसंधान कीट नियंत्रित हो सकता है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सैंतीस पूछा गया भैया, प्रायोगिक अनुसंधान में किस प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं है? तो पहले ये जान लीजिए कि प्रायोगिक अनुसंधान में किस किस प्रक्रिया की आवश्यकताएँ होती हैं। है हेरफेर और प्रकृतिकृत, निरोधक और अवलोकन, ये तीनों प्रायोगिक अनुसंधान में, ठीक है, ये प्रक्रियाओं की आवश्यकता होती है। उपचार समूह की अनुपस्थिति, अनुपस्थिति लिखा है, इसकी आवश्यकता नहीं होती है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका थर्टी एट पूछा गया है, साक्षात्कार यानी इंटरव्यू मूल रूप से सामाजिक अंतःक्रिया की एक प्रक्रिया है, यह परिभाषा संबंधित है मानेंद्र नाथ बसु से, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतालीस आपका पूछा गया, साक्षात्कारता यानी इंटरव्यू के गुण हैं, इंटरव्यू के गुण क्या क्या हैं? देखें, साक्षात्कारता को धैर्यता, धैर्यतान होना चाहिए जो इंटरव्यूअर है, ठीक है, साक्षात्कारता प्रदाता की भावनाओं का सम्मान किया जाना चाहिए, उपर्युक्त दोनों, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चालीस क्या है आपका, साक्षात्कार यानी इंटरव्यू के लाभ हैं। तो साक्षात्कार विधि का प्रयोग में लाना जाल है, छात्रों की अंतर्दृष्टि को विकसित करने में सहयोगी होती है, ये सभी दोनों यानी सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका इकतालीस क्या पूछा गया है, कॉपीराइट अनुबंध के अंतर्गत अधिकार शुल्क की राशि की गणना की जाती है, यानी कॉपीराइट अनुबंध के जो अंतर्गत अधिकार शुल्क होता है, अधिकार शुल्क होता है, ठीक है, इस राशि की गणना की जाती है। तो बेची गई पुस्तकों के कुल विक्रय मूल्य पर इस राशि की गणना की जाती है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका बयालीस क्या है, किस प्रकार के अनुबंध के अंतर्गत अधिकार शुल्क का भुगतान बिक्री के आधार पर किया जाता है? तो यह कॉपीराइट के आधार पर किया जाता है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या पूछा गया है, कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसको कार्य में सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो एकीकृत सर्किट के लेआउट प्रतिरूप को कार्य में सम्मिलित नहीं किया जाता है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है।
प्रश्न नंबर 44 पूछा गया है, प्रतिलिप्याधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? तो यह पारित किया गया था 1957, उन्नीस सौ सत्तावन में प्रतिलिप्याधिकार अधिनियम पारित किया गया था। ए ऑप्शन आपका राइट है। अब यहाँ पर कुछ की पॉइंट दिए जा रहे हैं, ध्यान से इसे देखेंगे आप सभी लोग। प्रतिलिप्याधिकार अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन को भारत में पारित किया गया था, ठीक है। इस अधिनियम का मकसद क्या था? तो जो लेखक थे, जो प्रकाशक थे और जो उपभोक्ता यानी कस्टमर थे, इनके हितों में संतुलन बनाना, ठीक है। चलें, प्रश्न नंबर 45 है, सहसंबंध विश्लेषण की प्रमुख विशेषता क्या है? सहसंबंध विश्लेषण की प्रमुख विशेषता जो होती है, चर के बीच संबंध होता है। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 46 क्या पूछा गया है, उस वैचारिक ढांचे का क्या नाम है जिसमें अनुसंधान किया जाता है? बताइए, उस वैचारिक ढांचे का क्या नाम है जिसमें रिसर्च किया जाता है? तो ये है अनुसंधान रेखा, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है, यानी रिसर्च लाइन जिसे बोलते हैं, ठीक है। चलें, प्रश्न नंबर आपका 47 है, सैंतालीस नंबर, एक मनोवैज्ञानिक परीक्षण वह व्यवस्थित प्रक्रिया है जिसके द्वारा दो या दो से अधिक व्यक्तियों के व्यवहार का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। किसकी परिभाषा है? तो यह परिभाषा है साथियों क्रानबैक की। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका 48 है, अड़तालीस नंबर, मार्क्स का यानी कार्ल मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद किस आधार पर सामाजिक घटनाओं की व्याख्या और विश्लेषण करता है? तो यह भौतिक राशियों, भौतिक शक्तियों का, ठीक है, ये ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर उनचास आपका पूछा गया है, कार्ल मार्क्स ने समाजवाद को अवस्था के रूप में पाया और उसको एक निश्चित आंदोलन बना दिया, यह कथन किसका है? ये स्टेटमेंट लास्की महोदय का है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचास आपका पूछा गया है, आंतरिक बाहरी आलोचनाओं की अवधारणाएँ किससे संबंधित है? बताइए, आंतरिक बाहरी आलोचना, ठीक है, ये एक अवधारणा है। आंतरिक बाहरी आलोचना ये एक अवधारणा है, तो यह अवधारणा किससे संबंधित है? ऐतिहासिक शोध से संबंधित है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका इक्यावन क्या पूछा गया है, किसी स्रोत की प्रामाणिकता से संबंधित चिंताओं से निपटने की प्रक्रिया को किस रूप में सुधारा जाता है? तो यह माध्यमिक आलोचना के रूप में स्वीकारा जाता है या सुधारा जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका 52 क्या है, बावन नंबर, निम्न ऐतिहासिक अनुसंधान की प्रक्रिया में एक कदम, तो एक कदम एक शोध विषय की पहचान, आंकड़े और डेटा संग्रह। डी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर 53 क्या है? पिछली घटनाओं के बारे में चश्मदीद गवाह कहलाते हैं, तो यह प्रारंभिक स्रोत कहलाते हैं। ठीक है, पिछली घटनाओं के बारे में चश्मदीद दवा गवाह क्या कहलाते हैं? प्रारंभिक स्रोत, तो बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 54 क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा अनुसंधान स्टीफन कोरे से संबंधित है? मैंने शुरू में आपको पढ़ाया था, याद है कि नहीं? बताइए आप सभी लोग, बताइए स्टीफन कोरे से संबंधित कौन सा अनुसंधान है? आधारभूत अनुसंधान है, व्यवहारात्मक अनुसंधान है, वैज्ञानिक अनुसंधान है या क्रियात्मक अनुसंधान है? बिल्कुल डी ऑप्शन आपका राइट है। स्टीफन कोरे से संबंधित कौन सा अनुसंधान है? क्रियात्मक अनुसंधान। प्रश्न नंबर आपका पचपन क्या है? किसी भूतकाल की घटना की स्मृतियों और व्यक्तिगत टिप्पणियों के संग्रह को कहा जाता है, मौखिक इतिहास कहा जाता है, ओरल हिस्ट्री बोला जाता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छप्पन क्या पूछा गया है? बहुत छोटे स्तर पर अतीत का अध्ययन कहलाता है। बहुत छोटे स्तर पर अतीत यानी जो बीत गया है इसका अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? सूक्ष्म इतिहास कहलाता है। ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर संतावन क्या पूछा गया? किस प्रकार के शोध में प्रतिभागी, ठीक है, परिप्रेक्ष्य को प्रोत्साहित किया जाता है? ठीक है, किस प्रकार के शोध में प्रतिभागी परिप्रेक्ष्य को प्रोत्साहित किया जाता है? तो नृजातीय शोध में प्रतिभागी परिप्रेक्ष्य को प्रोत्साहित किया जाता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 58 क्या है? प्रयोगात्मक शोध में परिकल्पना कितने प्रकार के होते हैं? तो ध्यान रखेंगे, प्रयोगात्मक शोध में जो परिकल्पना होती है ये तीन प्रकार की होती है। ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा, सर जी प्रयोगात्मक शोध में परिकल्पना तीन प्रकार की होती है, अगर पूछ लेगा कौन कौन सी है तो क्या करेंगे? बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ध्यान से देखेंगे। प्रयोगात्मक शोध की परिकल्पना है तीन, तीन प्रकार के होते हैं, मैंने ऊपर बताया कौन कौन से। एक होता है जेड परीक्षण, एक होता है टी परीक्षण और एक होता है एफ परीक्षण। ठीक है, यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट है और ऊपर वाला क्वेश्चन नीचे वाले क्वेश्चन से रिलेट भी कर रहा है। ठीक है, चलें प्रश्न नंबर आपका साठ क्या है? तनावपूर्ण जीवन जीने के परिणाम स्वरूप क्यों दिल का दौरा पड़ता है? इसके अध्ययन को किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है? मतलब आप समझ रहे हैं, अगर आप स्ट्रेस से हैं, डेली आप गुस्सा हो रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर के परेशान हैं, तो आपको हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। क्यों खत क्यों बढ़ रहे हैं भैया? आप बीस साल के हो गए हैं, पच्चीस साल के हो गए हैं, ठीक है, तीस साल और आपको जीना है, तो किस बात का टेंशन है? तो टेंशन किसी बात का मत लीजिए। ठीक है, छोटी नौकरी होगी, छोटा घर होगा, कम पैसे होंगे, ठीक है, ठीक है। सपने छोटे होंगे, गाड़ी छोटी होगी, आराम से आप ज़िंदगी जी सकते हैं, ठीक है। चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है आप लोगों को, टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, व्याख्यात्मक शोध है, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे देखते हैं, प्रश्न नंबर इकसठ क्या है आपका, केंद्र कोशिकीय सॉरी केंद्र कोशीय और आणविक जीव विज्ञान है, कहाँ स्थित है? यानी केंद्र कोशीय और आणविक जीव विज्ञान ये कहाँ स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। ए ऑप्शन आपका राइट है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपके पूछता है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, ए ऑप्शन आपका राइट है। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, क्लास भी अच्छा लगा होगा आपको, ठीक है। तो आपकी ये जिम्मेदारी है कि इस तरह से शेयर बटन जो बना है इस पर क्लिक करके आगे इस क्लास को शेयर जरूर करेंगे। एक लाइक तो ज़रूर करके जाइएगा ताकि यूट्यूब इस क्लास को और भी आगे बच्चों के पास भेजे। बाकी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप सिक्स सेमेस्टर में भी मेरे साथ जुड़े रहें साथियों, ठीक है। जल्दी मिलते हैं आपके modelpaper-2 में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।